स्वास्थ्य विभाग में हुए पीपीई किट की खरीद में लेन देन के ऑडियो वायरल मामले में विजिलेंस ने दूसरी गिरफ्तारी की है। ऑडियो में सुनाई दे रहे दूसरे शख्स पृथ्वी सिंह को विजिलेंस ने गत देर रात गिरफ़्तार कर जिला अदालत में न्यायाधीश अरविंद मल्होत्रा की अदालत में पेश किया, जहाँ से आरोपी पृथ्वी सिंह को पाँच दिन के पुलिस रिमांड पर भेजा गया है। 9 जून को आरोपी की बेल अर्जी पर सुनवाई भी होगी। विजिलेंस की ओर से कोर्ट में कहा गया कि मामले को लेकर कुछ और सुराग विजिलेंस के हाथ लगे हैं और पैसों का लेन देन भी हुआ है, इसलिए आरोपी को हिरासत में लेकर पूछताछ की जानी ज़रूरी है। आरोपी पृथ्वी सिंह ऑडियो क्लिप में अपनी आवाज़ बचाने को लेकर विजिलेंस को गुमराह कर रहा है और कभी कह रहा है कि यह आवाज़ उसकी है और कभी अपनी आवाज़ पहचानने से मुकर रहा है। इसलिए विजिलेंस ने कोर्ट में रिमांड की मांग की, जिसे देखते हुए कोर्ट ने 7 से 11 जून तक आरोपी को पाँच दिन के पुलिस रिमांड पर भेजा है, जहाँ आरोपी पृथ्वी सिंह से आगामी पूछताछ की जाएगी। कोर्ट में आरोपी पृथ्वी सिंह ने कहा कि वह 15 दिन से विजिलेंस की जाँच में सहयोग कर रहा है, इसलिए उसको बेल दी जाए। साथ ही पृथ्वी सिंह ने कहा कि उसने किसी को भी पैसे नहीं दिए हैं और न ही ऑडियो को वायरल किया है। गौरतलब है कि मामले को स्वास्थ्य विभाग के तत्कालीन निदेशक भी गिरफ़्तार होने के बाद 30 मई से बेल पर हैं। मामले को पहले ही भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष राजीव बिंदल नैतिकता के आधार पर अपने पद से इस्तीफा दे चुके हैं। पृथ्वी सिंह राजीव बिंदल के करीबी बताए जा रहे हैं। पृथ्वी सिंह की गिरफ्तारी के बाद मामले को लेकर कई और खुलासे भी हो सकते हैं। पीएलटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।